हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं एनआरए के बारे में। तो एनआरए के बारे में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न था कि क्या है। तो गवर्नमेंट ने एक नया एजेंसी बनाया है जिसका नाम है नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी। ये क्या करेगा, वेरियस गवर्नमेंट पोस्ट में रिक्रूटमेंट का काम करेगा। जैसे अभी एसएससी, बैंकिंग और रेलवे रिक्रूटमेंट एजेंसी का काम करता है। एसएससी जैसे गवर्नमेंट के बहुत सारे पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट का प्रोसेस का काम करता है। उसी तरह अब सबको हटा के एक नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी ले आया गया है जो टीयर वन एग्ज़ाम कंडक्ट कराएगा। तो इसके बारे में हम लोग डिटेल में जानते हैं और इससे क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा जो स्टूडेंट अभी तैयारी कर रहे हैं। तो ये सारा इफ़ेक्ट और ये सारा नॉलेज अब हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। तो ये वीडियो चालू करने से पहले आप इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें। चलिए स्टार्ट करते हैं, क्या है नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी। तो सबसे पहले गवर्नमेंट क्या बोला है, ट्रांसपेरेंसी का और ईजी ऑफ रिक्रूटमेंट, यानी रिक्रूटमेंट के लिए कैसा क्या प्रोसेस है ये हम लोग देखते हैं। करंट में क्या होता है, मल्टीपल एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाते हैं। करंट करंट सिचुएशन है कि मल्टीपल एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाता है और उस, लेकिन इसके आने से क्या होगा, इसके आने से कैंडिडेट को एक ही फ़ी में एक से ज़्यादा एग्ज़ाम देने का, एक से ज़्यादा एग्ज़ाम में बैठने का मौका मिलेगा। तो एनआरए क्या करेगा, NRA remove the these pain, यानी जो हम लोग अलग अलग फ़ी देते थे, ट्रैवल करते थे अलग अलग एग्ज़ाम के लिए दूर दूर, और एक साल में तो अगर दो तीन एग्ज़ाम देना पड़ा तो दो तीन फॉर्म भरना पड़ता था, दो तीन बार जाना पड़ता था, तो वो सब एनआरए उसको रिड्यूस कर देगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब एनआरए कैसे एग्ज़ाम कंडक्ट कराएगा, तो एनआरए एक कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट लेगा, ठीक है, जो वेरियस लेवल पे होगा। ग्रेजुएट वाले के लिए अलग होगा, ट्वेल्थ लेवल वाले के लिए अलग और मैट्रिक लेवल वाले के लिए अलग CET एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। ठीक है, तो ये CET में क्या होगा, CET जो होगा वो नॉन टेक्निकल पोस्ट के लिए होगा और जो टीयर वन को रिप्लेस कर देगा। जैसे आप लोग जानते हो कि एसएससी में टीयर वन होता है, बैंकिंग में टीयर वन फिर टीयर टू होता है, एसएससी में tier one, tier two, tier three होता है। तो ये सारे एग्ज़ाम का टीयर वन को रिप्लेस करके एक कर देगा और किसी का आपको टीयर वन देने का ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे स्पेशली एसएससी, रेलवे और आईबीपीएस के बारे में बात किया गया है। ठीक है, और एक बात यहाँ बहुत बड़ा लिखा हुआ है कि CET जो शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट करेगा वो ग्रुप बी और ग्रुप सी का कैंडिडेट का सेंट्रल गवर्नमेंट के जॉब के लिए करेगा। ग्रुप डी के बारे में यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा गया है। तो ग्रुप डी वाले के लिए इसके बारे में तो कुछ लिखा हुआ नहीं है, लेकिन यहाँ मैट्रिक के लिए टेंथ पास लेवल के लिए भी एग्ज़ाम कंडक्ट कराएगा ये लिखा हुआ है।
अब आगे बढ़ते हैं, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट क्या क्या आपको देगा, ठीक है। तो क्या क्या देगा, तो जो डिफ़िकल्टी होगा, जैसे ग्रेजुएट है तो उसके लिए क्वेश्चन का डिफ़िकल्टी अलग होगा, ट्वेल्थ के लिए अलग होगा, टेंथ के लिए अलग होगा, ठीक है। और टीयर टू और टीयर थ्री कौन कराएगा, तो टीयर टू और टीयर थ्री जो पहले एसएससी अपना टीयर टू कराता था, टीयर थ्री कराता था, एसएससी ही करवाएगा। बैंकिंग अपना टीयर टू अपने कराएगा, लेकिन सबका टीयर वन एक होगा, ठीक है। और जो आप स्कोर लाएंगे CET में वो तीन साल तक वैलिड रहेगा, ठीक है। आप जो स्कोर ले आए वो तीन साल तक वैलिड रहेगा और एक साल में हो सकता है दो एग्ज़ाम हो आपका CET, और जिसमें आपका बेस्ट मार्क्स रहेगा उसी को आपको रिकॉग्नाइज़ किया जाएगा कि आपका बेस्ट मार्क्स मार्क को ही लिया जाएगा, ठीक है। और कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है अटैम्प्ट में, जैसे आपको कितने बार अटैम्प्ट देना है तो कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है अटैम्प्ट में, और जो रिलैक्सेशन मिलता था वही रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है, O B C, S T, S C और पी डब्ल्यू डी वाले को। तो गवर्नमेंट अपने बारे में क्या लिखा है, गुड गवर्नेंस के बारे में, कि इससे क्या होगा, इससे क्या क्या फ़ायदा होगा। टाइम कम लगेगा, टाइम कम टाइम में सिलेक्शन हो जाएगा, और जो मल्टीपल एग्ज़ाम होता था, मल्टीपल एजेंसी कराता था, उसके बदले एक हो जाएगा, और एक हज़ार से ज़्यादा सेंटर होगा, जिससे आपको अपने डिस्ट्रिक्ट में ही कहीं पे सेंटर मिल जाएगा, ठीक है, और गांव-गांव तक इसका एक्सेस होगा, ठीक है। और N R A put job seeker first, ठीक है। तो candidate can schedule test and choose centre their choose, तो कैंडिडेट अपना सेंटर अपने चूज़ कर सकते हैं। CET जो स्कोर होगा वो आपको पता है कहाँ कहाँ फ़ायदा करेगा, वो सेंट्रल गवर्नमेंट का एग्ज़ाम, स्टेट गवर्नमेंट का एग्ज़ाम, ठीक है, और कोई भी प्राइवेट सेक्टर, यहाँ बहुत बार बड़ा बात लिखा हुआ है कि कोई भी प्राइवेट सेक्टर, अब आप रिज्यूम ले जाते थे तो आप रिज्यूम के साथ ये CET का मार्क्स भी ले जा सकते हैं, और कोई भी प्राइवेट सेक्टर भी अब जो सेलेक्ट करेगा वो सी CET का मार्क्स के अकॉर्डिंग प्राइवेट सेक्टर भी आपको सेलेक्ट कर सकता है कि हाँ आप इतना मार्क्स ले आए हैं तो आपको इस प्राइवेट कंपनी में जॉब लग सकता है, ठीक है। आप जाके वहाँ इंटरव्यू अगर होगा तो इंटरव्यू दिया, प्राइवेट कंपनी में आपको काम लग जाएगा। तो CET का ये फ़ायदा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ साथ प्राइवेट सेक्टर में भी काम आएगा, ठीक है। और देखते हैं एनआरए, ठीक है, एनआरए के बारे में और देखते हैं। इनिशियली लिखा हुआ है, इनिशियली यहाँ लिखा हुआ है कि दो बार कंडक्ट कराया जाएगा ईयर में, ठीक है। और जो भी आपका रजिस्ट्रेशन ये सब रोल नंबर ये सब सब ऑनलाइन होगा, ठीक है। और बल्क ऑफ कैंडिडेट को सिलेक्शन लेगा C E T N R A एक बार में, ठीक है। अब जानते हैं इफ़ेक्ट, एनआरए और CET का इफ़ेक्ट हम लोग जानते हैं।
एनआरए और सी का CET का इफ़ेक्ट तो मेनली बैंकिंग, रेलवे और एसएससी में ही होगा, क्योंकि यही तीन एग्ज़ाम है जो कंडक्ट होता है। तो देखते हैं, तो देखते देखिए बैंकिंग में टीयर वन में क्या क्या होता है, मैथ होता है, इंग्लिश होता है, रीजनिंग। इस टाइम अभी हम लोग जानने का कोशिश करने वाले हैं कि क्या इफ़ेक्ट पड़ सकता है। अभी इसका डिटेल सिलेबस नहीं आया, लेकिन क्या इफ़ेक्ट पड़ सकता है हम लोग जानते हैं। तो बैंकिंग में जैसे हम लोग जानते हैं कि मैथ, इंग्लिश और रीजनिंग होता है टीयर वन में, तो इसका रीजनिंग का लेवल थोड़ा अच्छा होता है और इंग्लिश का लेवल, ठीक है, और मैथ कैलकुलेटिव होता है। ये इतना हम लोग जान गए बैंकिंग के बारे में, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जीके जीएस नहीं होता है, ठीक। अब रेलवे में देखते हैं, रेलवे में मैथ है, जीके जीएस है और रीजनिंग है। तो यहाँ पे एक चीज़ मिसिंग है, इंग्लिश। यहाँ पे इंग्लिश मिसिंग है, ठीक है, यहाँ पे इंग्लिश मिसिंग है, यहाँ पे जीके जीएस मिसिंग है। तो क्या हम लोग को जीके जीएस पढ़ना पड़ेगा? जो रेलवे के तैयारी करते थे क्या उनको जीके जीएस पढ़ना पड़ेगा? सॉरी, क्या जो रेलवे का तैयारी करते थे उनको इंग्लिश पढ़ना पड़ेगा? क्या जो बैंकिंग का तैयारी करते थे उनको जीके जीएस पढ़ना पड़ेगा? और एसएससी वाले में क्या है, रीजनिंग भी है, मैथ भी है, इंग्लिश भी है और जीके जीएस भी है। तो एक तरह से देखिए कि एसएससी में सब कुछ है, लेकिन जो बैंकिंग का रीजनिंग है और जो एसएससी का रीजनिंग है दोनों में बहुत ज़्यादा अंतर है। और जो बैंकिंग का रीजनिंग है और जो रेलवे का रीजनिंग है उसमें भी बहुत ज़्यादा अंतर है। तो क्या इस सब में बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा? तो हाँ, बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ सकता है। अपने तैयारी को हो सकता है बहुत लोगों को फिर से स्टार्ट करना पड़े, बैंकिंग वाले को हो सकता है जीके जीएस बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ जाए, रेलवे का इंग्लिश बहुत कमज़ोर रहता है रेलवे वाले स्टूडेंट का, तो उनको इंग्लिश में ज़्यादा जोर देना पड़ जाए। और एसएससी वाले को क्या करना पड़ेगा, कुछ कुछ टॉपिक ऐड करना पड़ेगा रीजनिंग में, मैथ में, इंग्लिश में, और जीके जीएस तो एसएससी वाले पढ़ते ही हैं। तो सब ये बोलिए तो ये तीनों, ये तीनों जो है, ये तीनों के स्टूडेंट को कुछ ना कुछ इफ़ेक्ट पड़ेगा, और इफ़ेक्ट आपको टीयर वन में सिर्फ पड़ेगा। टीयर टू का एग्ज़ाम वही एजेंसी आपका कंडक्ट कराएगा जो पहले कराता था। तो टीयर वन के तैयारी के लिए आपको कुछ ना कुछ बदलाव लाना पड़ेगा। देखिए गवर्नमेंट क्या-क्या बोलता है, ठीक है, उसके, उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि एनआरए किस पैटर्न में एग्ज़ाम कंडक्ट कराता है। तो thank you, यहीं एंड करते हैं इस वीडियो को। आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए।